नमस्कार संस्क्राइब प्रेमियों आज का विशे है हमारा लकार परिवर्तन तो लकार परिवर्तन से पहले पता करेंगे लकार क्या होते हैं जी हां लकार, लट लकार, लेट लकार, लंग लकार, लोट लकार और विधिलिंग लकार होते हैं तो प्रारमिक्स करते हैं हम तीन लकार को कर सकते हैं कौन-कौन से लकार है पहला लकार है लट लकार दूसरा लंग लकार तीसरा लकार है लिट लकार यानि वर्तमानकाल भूतकाल भविशकाल इन तीनों को करने के बाद हमारा लकार परिवर्तन बहुत अच्छे से समझ में आ जागा है क्योंकि आपको पता है लकार परिवर्तन में लिट लकार यदि निर्देश होगा तो पठीश्यती होगा और पठती का ही यदि निर्देश हमें लंग लकार का गूत काल तो क्या होगा पहचानो आप अपठक और इसके लावा कोई भी word चेंज नहीं होता किसी भी शब्द में कोई वचन चेंज नहीं होता कोई विभक्ती चेंज नहीं होती कोई भी संग्या या सरवनाम शब्द चेंज नहीं होता सिर्फ चेंज होती है तो वो धातू के पीछे जो प्रत्य होती है जिस चिन्नों सब लोग लकार की पहचान करते हैं तो आशा है मुझे आपको समझ बात है तो चलिए देखते हैं लकार परिवर्टनम प्रयाक अक्षा चठी में या साथ में या आठी में नौई में आपका एक वाग के पूछा जाता है मालों बाल का पठी आप से वहां प्रैकेट बंद करके निर्देश पूछा जाता है कि भ परलाव या परिवर्टन करने को लकार परिवर्टन कहा जाता है जैसे क्रिद्ष चब्द लट्लकार में है प्रन्तु अगर मैं ध्यांस देखेगा यहां जो बोलना चारा है हो समझेगा प्रन्तों यदि मैं यहां पे एक बिंदी में जाएक यदि मैं इसे कृड़िस्यती करता हूँ, तो यहाँ लिट लकार हो जाएगा, जी हाँ, कृड़िस्यती का क्रिड़िस्यती होना ही लिट लकार है, हमने बिल्कुल सही पैचाना, नियम में कोई निकत नहीं है, तो क्या इतना ही काफी है? आप सबीक बतादू में क्रीडिती का क्रीडिशती होगा या क्रीडिशामी होगा यह दिरभर बाकी चिज़ों पर भी करता है क्या-क्या? जैसे कि आपका पूरुष ठीक होना चीए, आपका वचन ठीक होना चीए तो आप पिलवज सही से लखार परिवर्टन कर पाएंगे, अब देखने आगे, याद रखने कि लिए क्या है, अकर आप किसी शब्द को लट लकार से किसी और लकार में परिवर्दिद कर रहे हैं, छाई तो यहाँ हमेशा याद रखें कि अगर वाज शब्द लट लकार में है फ्रतम पुरुष द्री वचन तो वह औरों लकारों में भी प्रतम पुरुष द्री वचन ही रहेगा तो यह बहुत महत्रों है हम सबको पता हना चीए कि यदि मालों मैं लकार परिवर्तन कर रहा हूं यदि मेरा शब्द है वहां पे बाल का पठती या बाल का पठता तो क्या परिवर्तन करते समय वो भी चेंज होगा नहीं बिल्कुल नहीं ना करता चेंज होगा ना कोई विवक्ती चेंज होगी ना एक्स वाई-जड कुछ भ करते हैं और परिवर्तित होती धातु जैसे पठ्टी का पठ्थिशति क्या परिवर्तन है यां इसी को कहा गया है लकार परिवर्तन क्योंकि पठ्टी यदि मालो तो प्रतम पुरुष एक वचन का है तो पठिश्यती भी प्रतम पुरुष एक वचन का है जैसे हम उपर नियम पढ़ चुके हैं ठीक है अब यहां देखते हैं आगे क्या कहा जा रहा है लट लगार से लट लगार में परिवर्तन करने हैं अभी हम लिखता शब्द को लट लगार परिवर्तित करते हैं लिख धातूल लिटलकार में लेखिश्यथा हो जाता है लिखता लटलकार मध्यम पुर्ष दीवचन है अब लिख धातू के लिटलकार का मध्यम पुर्ष दीवचन होगा लेखिश्यथा लेखिश्यथा यहां पर ठीक कर लेंगे तो यहां पर यह जो है इसको उटा देंगे लेखिश यता ठीके अर्था लिखता शब्द को लिट लकार में लेखिश यता कहते हैं ठीके अब यहां क्या इंप्रॉर्टन है लकार में सबसे बड़ी बात हमें यह ध्यान देना है पुरुष और वचन से मैं मालो हमारे पास शब्द है लिखती और इसका शब्द है एक व सिर्फ हमें क्रियाइए चेंज गरनी है और कुछ नहीं यह लकार परिवर्तन है सिर्फ ये टेबल याद दर लो लट और रिट लकार तो आप आप शेकी जाओगे तो ध्यांज देखे लिजे आप क्रियाएएश कर सकते हैं धातू चेंज कर सकते हैं मन से जासे लिखती की श्वागे देखते हैं आगे देखते हैं कि प्रतम पुरुष का यदी वाख्य है तो प्रतम पुरुष में ही मिलेगा लट और रिट दोनों का टेवल देखे ध्यान से और वैद से और चैनल माल लो कोई भी पुरुषों का तुसी कुरुष्म चेंज जोगा अब आगे हम लट लकार से लंग लकार में देखे लिए माल लो अभी हम पठावा गवाति पहले इसका बच्ण देखेंगे पहले। देक्वेंगे ओत्तम पुर्ष में क्लिया में क्याは यहां पें तो राइट आंसर होगा अपठावा इस टेबल की साहिता से अब बाती भी धात्यों को अभ्यास कर सकते हैं तो यहां पे अब पट धात्यों के लंग लकार का उत्तम पुष्दी वचन होगा अपठावा अपठाव शब्द को लंग लकार में आपठाव हो जाता है उमीद है परिवरत स्टेप्स को अब बहुत आराम से समझ गे होंगे यानि हमें सिर्फ दो जिजों का घ्यान देना है पुरुष और वचन यह लिख लो हमें इन चीजों को समझना है पुरुष और वचन और आप कह demग हर यह पिछे की वीडियो में मैं आपको बता चुका हूं और एक बहुत ही महत्पुर्ण वीडियो भी आ चुकी है पुरुष विचार आप उसको देख सकते हैं पीछे आपको कभी भी लकार परिवर्तन में दिक्कत नहीं होगी ठीक है अब आगे बढ़ते हैं हम लोग लट लकार से लिट लकार करने के कुछ उधारन तो यहां उधारन करने से पहले हम इस चीज़ को समझ लेंगे ध्यान से जो मैंने आपको बताया इस एरो को देगे ध्यान से कैसे आ रहा है यह उत्तम पुरुष है तो उत्तम पुरुष में आ रहा है बस हमें वचन का ध्यान ति हो जेकste है अबल देखते हैं करने की कुछ उधारण जैसे कि मालनों मैं लट लकार से लिट लकार करने की कुछ बाक्त लेज़े खाव ठीक है निखते हैं वह थो जवखेश अरफात मैं जाता हूँ यहां लोग सजी कर लेंगे अहम गत्चाहँ अरफात मैं जाता हूँ कि अथा माधनी इसका लेट लकार होगा वा यह बात को ध्यान दीजेगा है कि हम लोगों ने यहां देखा कि आहां चेंज हो रहा है ना ही कोई link change हो रहा है तो प्रत्त है वो ठीक है उमीद है आप समझ किया हूंगे एक वाकिकारत है मैं जाता हूं और दूसरे वाकिकारत है मों और रेश होगा है यानि एलबात यानि आपको वाक सा्व डिलोड लकार बनाना है तो लिटल अकार ने पुरुष भ़ही रखनी है वकष्न लगार लख guidance डिलोड यामी मैं जांगा देखें यहां ब्रेज। पंधियां पटसी ये किसका है पहचानियें मध्यम पुरुष में तुव म का त्वभी रहता है आगे पटसी का क्या चेंज करना है निरदेश हमें मिल चुका है जैसे यहां पे लिट लकार हमें देश मिला हुपर है न इसका लिट तो वही पुरुष सेम होगा बचन सेम होगा लकार चेंज होगा तो क्या होगा उसमें देखे ध्यान से पठीश यसी इसमें भी क्या चेंज हुआ मात्र हमारी या चेंज हो यह बागी सब एक जैसा है प्रन्तों अर्थ बदल गया तुम पढ़ते हो तुम पढ़ोगे अब चले इसका उधारण में और भी अभ्यास करते हैं अब हम यहां पर अभ्यास करेंगे आपका लेटलकार भविश्य सी यह खिलेगा सीप्रकार लटलकार के वाक है वयम वदामहा अताथ हम सब बात करते हैं लटलकार क्या होगा लटलकार हम सब बोलेंगे हम सब बात करेंगा वयम वदिश्यामह तो देखेंगे चेंज क्या उर ignore क्रिया मैं जो बताना चाँ रहा हूं यह देखिए आप सिर्फ और सिर्फ हम लोग क्रियाओं को चेंज कर रहे हैं बाग़ी सब एक जैसा है सिर्फ क्रियाओं हमारी है चेंज रही हैं थिक थैसे ह। क्रियाओं को ही बदलता है लकार परिवर्तन में आगे देखते हैं में आपर मारे पास वाक के हैं लट्ट लकार का रामा पर देखेंगे तो प्रखम पुरुष दीवचन है अब भ्यांस देखेंगे रमेश और श्याम देखते हैं तो यहां द्रक्षता आया अब आपको पस्क्या देखना है लिट लकार की टेवल में प्रतम पुरुष दीवचन में क्या है तो देखें एक वर्ट चेंज हुआ एक वर्ट चेंज गरने से हमें पूरे माक्स मिल जाते हैं तो राम और श्याम देखेंगे अब एक लट लगार और वाक्ति देखें राम हस्ता भ्याम खाती यह वाद इसल को से नहीं चेंज होना है जिर्व आपको क्रिया चेंज करनी है क्रिया में भी क्या मूल करिया नहीं उसके प्रत्य जो है वो यहां क्या है खादती यह को देख ले हैं दोनों हाथों से खाता है कैसा क्या होगा भविष्काल में देखिए लिटलकार में निर्देश जासा मिलाए मेंstes इसका लेकार करो या लंग लकार करो ठीक है ऐसा मिदेश होगा तच्सक्राइब तभी आपको और बहुत कालम कैसे बनते है पूद के बनाया यहां पर ने कालक्च है थ्यान से मैं रामायन पढ़ता हूं वह पड हुआ बूत कालवे कैसे बनेगा यहां देखें मैंने क्या चेंज है यहां देखा पत्र लिखती है इसका क्या बना यहां सोचिए लंग लकार मों क्या बनेगा टेवल आपको लिखती को परिवर्टित कीजें अगर ना प्राप और टेवल को स्क्रेंशॉट ले लिजेगा और फिर अभ्यास कीजें तो होगा लिखती हैं सीता पत्र लिखती थी यानि मैंने हर परकार से कारण भी चेंज कर लिया विवक्ती भी चेंज कर लिया अब बे लगा लिया कोई वर्ड चेंज हुआ नहीं हुआ जब हम ब्रट लकार और लंग लकार से कुछ वाकिए दिखें पंकिम करोशी इतना और लंबा चोड़ा वाकिए चैक कितना इवन लंबा चोड़ा और तसभीस उप्रतों हमें क्या देख नहीं करोशी का क्या बन जाता है जब हम देख़े टेवल ख्री रातू की तो अ करो है न तो आशा है मुझे आप लोगों को यह बहुत अच्छे से समझ में आ गया होगा दो बालक घर जाते थे दो बालक घर जाते हैं यही चेंज है अब यहां पर देखें लिट लकार यूयम दुगधम पिव्था तुम सब दूद को पीते हो अब यहां पर लंग लकार क्या हुआ क्या है यहां से बाइन की यहां क्या होगा यहां देखिए और यहां कि बना मोहन खाने को पकाता है यहां प्रकार से अनेग वाक्या स्वैम भी बना सकते हैं आशा करता हूँ आपको पूरी बात समझ में आ गई होगी आज के लिए इतना ही आपका बहुत बहुत धन्यवाद। समझ डब में आपका बहुत हुग के लिए।